नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक और फिर से हमारे YouTube channel Him Info Centre में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम हिमाचल होमगार्ड भर्ती के लिए जनरल नॉलेज के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे और ये सभी क्वेश्चंस आपको आने चाहिए। किसी भी क्वेश्चन को आप मिस ना करें और वीडियो को कंप्लीटली वॉच करें, क्योंकि दोस्तों भर्ती में कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको हर एंगल से प्रिपेयर रहने की ज़रूरत है और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, और उसकी शुरुआत आप आज और अभी से ही कर दीजिए। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे द्वारा अपलोड किए गई हर वीडियो की अपडेट आप सब तक सबसे पहले पहुंच सके। और दोस्तों ये सब कुछ बिल्कुल फ्री है। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों आज हम करेंगे होमगार्ड भर्ती के एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए जनरल नॉलेज का मॉक टेस्ट, ठीक है। तो मॉक टेस्ट नंबर थ्री रहेगा आज ही हमारा। इसमें हम, हम करेंगे टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस और सभी क्वेश्चन जो होंगे वो इंडिया, एचपी और वर्ल्ड की जनरल नॉलेज पर आधारित होंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य जो है वो शक्कर का कटोरा कहलाता है? बताना है आपने। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश या उत्तर प्रदेश। तो बताइए इनमें से सही जवाब क्या होगा। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा Uttar Pradesh, option D is the right answer, ठीक है। उत्तर प्रदेश में गन्ना सबसे ज्यादा होता है पूरे भारत की तुलना में, 39 टू 42% पैदावार जो है वो गन्ने की ज्यादा होती है उत्तर प्रदेश में पूरे भारत की मिलाई मिलाकर देखा जाए तो, ठीक है। तो option D is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर टू, भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताना है, क्या है, क्या था, ठीक है, क्या है? C V Raman, J J Thomson, Kailash Satyarthi या मदर टेरेसा। तो भौतिक विज्ञान में जो नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय हैं वो हैं सी वी रमन, ठीक है, C V Raman, option A is the right answer. तो दोस्तों भारत में जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर थ्री है, ठीक है। तो असम, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं, option D is the right answer. Bharat में जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है वो उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है, उत्तराखंड के नैनीताल में। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? प्राचीनतम बतानी है कौन सी है, विंध्य, हिमाचल, हिमालय, अरावली या सतपुड़ा। तो बताइए सही जवाब। तो ऑप्शन सी, ठीक है, Aravalli, option C is the right answer. ये सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रेणी में आता है अरावली। और नवीनतम पर्वत श्रेणी में कौन आता है? हिमालय, ठीक है। अगर नवीनतम में पूछा जाएगा तो हिमालय बताना है और प्राचीनतम में पूछा जाएगा तो अरावली, ठीक है जी। Option C is the right answer. Next question है, भारत में शिक्षा एक क्या है? बताना है आपने। नागरिक अधिकार है, राज्य दायित्व है, राजनीतिक अधिकार है या मूलभूत अधिकार है? तो भारत में शिक्षा जो है वो एक मूलभूत अधिकार है। Option D is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? ताकत और साहस, शांति और सत्य, विकास और उर्वरता या अन्य। तो दोस्तों जो गहरा केसरिया रंग होता है जो फ्लैग में सबसे ऊपर है तिरंगे में, ठीक है, वो ताकत और साहस को दर्शाता है, ठीक है। और मध्य में सेंटर में जो है वो सफेद रंग है, वो शांति और सत्य को दर्शाता है। और जो ग्रीन कलर है सबसे नीचे वाली पट्टी में वो दर्शाता है विकास और उर्वरता को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पाक बगलीहार परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक पर स्थित है? झेलम, सतलुज, ब्यास या चिनाब? तो बगलीहार परियोजना जो है वो चिनाब नदी पर स्थित है, ठीक है। Option D is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर एट, तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? म्यांमार, चीन, नेपाल या भूटान? तो तुजू दर्रा जो है वो भारत को म्यांमार से जोड़ता है, ठीक है। Option A is the right answer. Next question number nine है, भारत में कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं? एनएच कितने हैं भारत में बताना है आपने। 95, 115, 195 या 228? तो 228, ठीक है, राष्ट्रीय राजमार्ग नेशनल हाईवेज जो है वो 228 हैं, ठीक है, भारत में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10, नवोदय विद्यालय में दाखिला किस कक्षा में होता है? ठीक है, किस कक्षा में जो है बच्चे को लिया जाता है नवोदय विद्यालयों में? पहली में, सातवीं में, छठी में, चौथी में। तो दोस्तों पांचवी कक्षा के बाद यानी कि छठी कक्षा में लिया जाता है नवोदय विद्यालय में दाखिला जो होता है वो छठी कक्षा से होता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, यह किसने कहा बताना है आपने। मध्यरात्रि के टकोर पर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन व स्वतंत्रता के लिए जाग उठेगा। तो ये किसने कहा था बताना है। जवाहरलाल नेहरू ने, महात्मा गांधी, भगत सिंह या राजेंद्र प्रसाद? तो दोस्तों ये कहा था ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। भारत में डाक सूचकांक प्रणाली की शुरुआत जो है वो किस वर्ष में हुई थी? उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में, उन्नीस सौ बहत्तर में या उन्नीस सौ सत्तर में? तो डाक सूचकांक प्रणाली की शुरुआत जो है वो भारत में उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, 1972 में। याद रखना है आपने इस तरह के क्वेश्चंस को, ठीक है। पुलिस स्मृति दिवस किस दिन मनाया जाता है? पुलिस स्मृति दिवस 8 अक्टूबर को, 15 अक्टूबर को, 19 अक्टूबर को या 21 अक्टूबर को? तो दोस्तों पुलिस स्मृति दिवस जो है वो 21 अक्टूबर को मनाया जाता है हर वर्ष। Option D is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहां पर स्थित है? विवेकानंद रॉक मेमोरियल अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, केरल, तमिलनाडु। तो ये स्थित है तमिलनाडु में, ठीक है। Option D is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर 15, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने, रविंद्रनाथ टैगोर, बाल गंगाधर तिलक, व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना जो थी वो की थी बाल गंगाधर तिलक ने स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान, ठीक है। Option C is the right answer. Next है, महात्मा गांधी जी को अधनंगा फकीर किसने कहा था? ठीक है, अधनंगा फकीर किसने कहा था? हिटलर ने, जिन्ना ने, चर्चिल ने, माउंट बेटन ने। तो Churchill, option C is the right answer. ठीक है, ऑपरेशन फ्लड से संबंधित है, आपने बताना है कि ऑपरेशन फ्लड जो है वो किससे संबंधित है? तमिलनाडु से, बाढ़ नियंत्रण से, दूध के आयात से या डेयरी विकास से? तो ऑपरेशन फ्लड जो है वो डेयरी विकास से संबंधित है। ठीक है, option D is the right answer. Next है, बीटिंग द रिट्रीट का संबंध जो है वो किससे है? बीटिंग द रिट्रीट, मजदूर दिवस, गणतंत्र दिवस, महिला दिवस या शहीदी दिवस? तो गणतंत्र दिवस। ठीक है, option B is the right answer, Republic Day. ठीक है, ग्रीन चैनल है एक क्या है बताना है आपने, ग्रीन चैनल क्या है? डाक सेवा है, Akashvani channel, Doordarshan channel, telephone सेवा। तो ग्रीन चैनल जो है वो डाक सेवा है। ठीक है, option A is the right answer, postal services. Next है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या में वृद्धि के स्थान पर कमी निम्न में से किस दशक में हुई थी? उन्नीस सौ एक से उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस दो हज़ार ग्यारह, उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ इकतीस या उन्नीस सौ इकतीस से उन्नीस सौ इकतालीस। तो ये हुई थी उन्नीस सौ एक से उन्नीस सौ ग्यारह के बीच बीच वाले दशक में। ठीक है, हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या में वृद्धि के स्थान पर कमी हो गई थी। ठीक है, उन्नीस सौ एक से उन्नीस सौ ग्यारह के बीच में। नेक्स्ट है, सन उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हिमाचल प्रदेश के निर्माण के समय वहां की सड़कों की लंबाई लगभग कितनी थी? एक सौ पचास किलोमीटर, दो सौ अट्ठाईस, दो सौ पचास या दो सौ नब्बे किलोमीटर? तो सन उन्नीस सौ अड़तालीस में दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर के लगभग थी हिमाचल प्रदेश के वहां पे सड़कों की लंबाई। ठीक है, नेक्स्ट है, लॉर्ड कर्जन ने कालका शिमला रेलवे लाइन का शुभारंभ कब किया? उन्नीस सौ तीन में, उन्नीस सौ चार में, उन्नीस सौ आठ में या उन्नीस सौ ग्यारह में? तो ये किया था उन्नीस सौ तीन में। ठीक है, रेलवे कालका शिमला रेलवे लाइन का शुभारंभ। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के वे दो जिले कौन से हैं जिनकी जनसंख्या एक लाख से कम है? किन्नौर व कुल्लू, किन्नौर व लाहौल स्पीति, ऊना व बिलासपुर, कुल्लू व लाहौल स्पीति। तो दोस्तों किन्नौर व लाहौल स्पीति, ठीक है, इनकी जनसंख्या जो है वो एक लाख से कम है। नेक्स्ट है चौबीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के वे दो जिले जिनका जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है, जनसंख्या घनत्व ठीक है सबसे ज्यादा है, हमीरपुर व ऊना, हमीरपुर व बिलासपुर, शिमला व सोलन, कांगड़ा व मंडी। तो इसका सही जवाब होगा हमीरपुर और ऊना। ठीक है, इनका जनसंख्या घनत्व जो है वो हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक है। ठीक है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट है, प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान पर हवाई अड्डा नहीं है? काजा में, भुंतर में, सोलन में, रंगरीक में। तो बाकी तीनों को छोड़कर सोलन में जो है वो हवाई अड्डा नहीं है। Option C is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट है कालका शिमला रेल मार्ग की लंबाई कितनी है, बताना है कुल लंबाई। बानवे किलोमीटर, छियानवे, चौरानवे, एक सौ दो। तो 96 किलोमीटर है। ठीक है, कालका शिमला रेलवे लाइन की लंबाई, ठीक है, रेल मार्ग की। ठीक है, प्रदेश में एचपीएमपीसी द्वारा स्थापित सेब प्रोसेसिंग प्लांट कहां पर स्थित है? कहां पर स्थित है बताना है आपने। मंडी, परवाणु, जोगिंदरनगर, धर्मपुर। तो परवाणु में स्थित है। ठीक है, एचपीएमपीसी द्वारा जो सेब प्रोसेसिंग प्लांट स्थापित किया गया है परवाणु में। ठीक है, नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर नमक की ऐसी खानें हैं जो भारत के अन्य किसी भाग में नहीं पाई जाती हैं? ठीक है, चंबा, मंडी, सोलन, बिलासपुर। तो कहां पर है? मंडी में। ठीक है, option B is the right answer. तो ये जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर है। ठीक है, उनकी सेंट्रल गवर्नमेंट केंद्रीय सरकार के नियंत्रण में है। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी जो है वो हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है जो अत्यंत दुर्लभ है? मोनाल, सफेद मोर, काला तीतर, चितकबरा कबूतर। तो मोनाल, ठीक है, अत्यंत दुर्लभ और सुंदर पक्षी है जो हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है तीर्थन वन्य जीव अभ्यारण्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? कांगड़ा, ऊना, कुल्लू, शिमला। कहां पर स्थित है? कुल्लू में। तीर्थन वन्य जीव अभ्यारण्य कुल्लू में स्थित है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? पिन घाटी, ग्रेट हिमालयन, खीरगंगा या सिंबलवाड़ा। तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो है वो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है और ये कुल्लू में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का राज्य वृक्ष कौन सा है? ठीक है, स्टेट ट्री कौन सा है? देवदार, आम, चील या सेब। तो देवदार जो है वो राज्य वृक्ष है हिमाचल का। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? कितने हैं? एक, तीन, चार, पांच। तो पांच राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश में बहने वाली किस नदी में सोना पाया जाता है? सतलुज, चिनाब, रावी, पब्बर। तो चिनाब नदी में, ठीक है, सोना पाया जाता है चिनाब नदी में। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस महासागर को, अब वर्ल्ड जनरल नॉलेज से आएंगे, ठीक है, निम्नलिखित में से किस महासागर को हेरिंग पॉन्ड के नाम से जाना जाता है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर या हिंद महासागर। तो दोस्तों हिंद महासागर इसका सही जवाब होगा। हिंद महासागर को हेरिंग पॉन्ड के नाम से जाना जाता है। Option D is the right answer. Next है पृथ्वी सूर्य के सबसे अधिक समीप कब होती है? चार जनवरी को, इक्कीस जून को, बाईस मार्च को या इक्कीस दिसंबर को? तो चार जनवरी को, ठीक है, चार जनवरी को जो है पृथ्वी सूर्य के सबसे अधिक पास में होती है। निम्नलिखित में से किस देश में पेट्रोलियम के सबसे विशाल भंडार स्थित हैं? ठीक है, Iraq, Iran, Kuwait, Saudi Arab. तो ये क्वेश्चन शायद सबको आता होगा। तो सऊदी अरब में जो है वो पेट्रोलियम के सबसे विशाल भंडार स्थित हैं। ठीक है, और विश्व के कुल तेल भंडार का जो है वो 24 परसेंट, ठीक है, 24 परसेंट जो है वो सऊदी अरब सऊदी अरब में है। और यहां पर जो है वो 260 260 बैरल अरब बैरल सॉरी 260 अरब बैरल पेट्रोल पेट्रोलियम जो है वो उसका भंडारण है, ठीक है, मौजूद है इस टाइम। नेक्स्ट है Bharat, Sri Lanka, Singapore, Malaysia, Indonesia और म्यांमार में से किन देशों में तमिल भाषा को आधिकारिक दर्जा प्राप्त है? ठीक है, तो भारत, श्रीलंका, सिंगापुर, मलेशिया और Indonesia, Bharat, Sri Lanka, Singapore, Malaysia, Bharat, Sri Lanka, Singapore, Bharat और मलेशिया। तो दोस्तों ऑप्शन सी भारत, श्रीलंका और सिंगापुर में, ठीक है, जो है वो तमिल भाषा को आधिकारिक दर्जा प्राप्त है। यहां पर लगभग आठ करोड़ लोग जो हैं वो तमिल भाषा बोलते हैं, ठीक है, भारत और श्रीलंका में खास करके। नेक्स्ट है अफ्रीका का सर्वाधिक आबादी वाला देश कौन सा है? नाइजर, नाइजीरिया, मिस्र, अल्जीरिया। तो दोस्तों नाइजीरिया, ऑप्शन बी जो है वो नाइजीरिया सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला देश है देश है अफ्रीका का। लगभग साढ़े अट्ठारह करोड़ इसकी जनसंख्या थी 2016 में। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसको वेनिशिंग ओशन, छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? आर्कटिक महासागर, अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर या हिंद महासागर? तो बताइए सही जवाब। तो ऑप्शन ए आर्कटिक महासागर को जो है वो वेनिशिंग ओशन यानी कि छिपता हुआ महासागर कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है विश्व में इलायची का सबसे प्रमुख उत्पादक देश कौन सा है? इलायची का, ठीक है, मा, मालागासी, ग्वाटेमाला, चीन या भारत? तो ऑप्शन बी ग्वाटेमाला, ठीक है, इलायची सबसे ज्यादा कहां होती है? ग्वाटेमाला में सबसे ज्यादा प्रमुख उत्पादक देश है। निम्नलिखित में से कौन सा देश लैंड ऑफ थंडरबोल्ट के नाम से जाना जाता है? यह भी क्वेश्चन आसान है, सबको आता होगा। नेपाल, न्यूजीलैंड, लद्दाख या भूटान? तो दोस्तों भूटान, ऑप्शन डी, ठीक है, भूटान को जो है वो लैंड ऑफ थंडरबोल्ट के नाम से जाना जाता है। संसार में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित सड़क है मनाली लेह, जम्मू श्रीनगर, श्रीनगर लेह या कारगिल लेह? तो दोस्तों ऑप्शन ए मनाली लेह जो है वो संसार में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित सड़क है, ठीक है, मनाली और लेह। नेक्स्ट है विश्व रेड क्रॉस डे जो है वो कब मनाया जाता है? आठ मई को, एक जून को, नौ जुलाई को या इनमें से कोई नहीं? तो आठ मई को, ठीक है, आठ मई को जो है वो विश्व रेड क्रॉस डे मनाया जाता है, विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। माउंट ताई जो यूनेस्को ने विश्व विरासत की सूची में शामिल कर रखा है, किस देश में स्थित है? Mount Tai, Indonesia, Spain, Japan, चीन। तो ये स्थित है चाइना में, ठीक है, Mount Tai, option D is the right answer. Next है विश्व पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है? ठीक है, वर्ल्ड अर्थ डे कब मनाया जाता है? इलेवेंथ मई, ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल, थर्टींथ जून या सेवनटीन्थ जुलाई? तो बताइए सही जवाब क्या होगा इसका? तो ऑप्शन बी ट्वेंटी टू अप्रैल, ठीक है, बाईस अप्रैल को जो है वो विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है फोर्टी सेवन, विश्व प्रसिद्ध उलंग किस्म की चाय जो है वो किस देश में पैदा होती है?
ठीक है, वर्ल्ड फेमस उलंग किस्म की चाय कहां पर पैदा होती है? वियतनाम, ताइवान, कीनिया, भारत। तो ताइवान में पैदा होती है, ठीक है, ताइवान में इसकी पैदावार होती है। नेक्स्ट है विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश, ठीक है, कौन सा है? मैक्सिको, भारत, कनाडा, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों Mexico, option A is the right answer. Mexico में चांदी जो है वो सबसे ज्यादा होती है। नेक्स्ट है विश्व में सबसे अधिक वितरण वाला, बांटा जाने वाला अंग्रेजी अखबार कौन सा है? ठीक है, the New York Times, the Guardian, the Times of India, India Express. तो दोस्तों the Times of India, option C is the right answer. The Times of India जो है वो विश्व में सबसे अधिक वितरण वाला अंग्रेजी अखबार है, ठीक है। नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50, और ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सॉरी, यहां पर विश्व मिसिंग हो गया है, ठीक है, विश्व की होगा यहाँ पे, विश्व की जो है वो प्रथम महिला प्रधानमंत्री बताना है आपने इनमें से कौन है, ठीक है। S Bandaranaike Sri Lanka, Indira Gandhi Bharat, Benazir Bhutto Pakistan, Golda Meir Israel. तो कौन है? तो इनमें से है एस भंडारनायके श्रीलंका, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री। Option A is the right answer, ठीक है। तो इस तरह से हमारे आज के जीके के सेक्शन के 50 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो एंड आई होप कि वीडियो से आपकी नॉलेज इंक्रीज हुई होगी और कुछ ना कुछ नया आपको सीखने को मिला होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखें अपना। जय हिंद, जय भारत।